जय हिंद प्यारे बच्चों, welcome to भारतवर्ष Classes. कैसे हो बच्चे आप सभी? आशा करता हूँ आप सभी अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे। तो प्यारे बच्चों, जैसा कि आप सभी जानते हो कि हर एक सप्ताह आप सभी का Weekly test लिया जा रहा है और 2 सितंबर 2023 को आप सभी को क्लास 8 का इंग्लिश और विज्ञान का यहाँ पे weekly test लिया जाएगा। विज्ञान के क्वेश्चन मैंने ऑलरेडी मॉडल सेट 1 प्रोवाइड कर दिए हैं और इसमें हम लोग इंग्लिश के मॉडल सेट 1 को करेंगे कि किस प्रकार के प्रश्न आपके एग्जाम में आ सकते हैं। तो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है बच्चा, आप लोग इस वीडियो को पूरा देखिएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं। First question, whose son was Ang. First question आपसे पूछा गया है कि आंग किसका बेटा था? A puppet maker, B cobbler, C a washerman, D painter. बताइए किसका बेटा था? तो वह पपेट मेकर का था। Option number A a puppet maker इसका बिल्कुल राइट आंसर है। Option A is the right answer. Question number 2, what did Ang decided one day. एक दिन आंग ने क्या डिसाइड किया? टू स्टे एट होम, यानी घर पर रुक जाए। To leave home and seek his fortune, घर छोड़कर अपने भाग्य की तलाश करे। To go on a journey, यात्रा पर चले जाए। To leave home and never come back, घर को छोड़ दे और कभी वापस ना आए। क्या होगा इसका right answer? Very good, option B is the right answer. To leave home and seek his fortune, घर को त्याग दे और अपने भाग्य की तलाश करे, घर को छोड़कर अपने भाग्य की तलाश करे। क्वेश्चन नंबर 3 पूछा गया है, to whom does the caravan belong to. जो कैरावन था वो किसकी थी? Ang's father, Ang relative, rich merchants, goldsmith. तो यहाँ पे होगा राइट आंसर रिच मर्चेंट्स, जो अमीर व्यापारी था उसका कैरावन था। Question number 4, the poem where is mind is without fear written by. यहाँ पे जो कविता है where is mind is without fear, ये किसके द्वारा लिखी गई है या किसके कवि कौन है? Option A Robert Frost, option B Rabindranath Tagore, option C Edgar August, option D William Wordsworth. बोलिए इसका राइट आंसर क्या होगा? ए, बी, सी या डी? बिल्कुल सही, option A is the right answer. Robert Frost इसके पोएट हैं। Option A is the right answer. Question number 5, what does the poet compare dead habit to. यहाँ पे डेड हैबिट की तुलना कवि ने किससे की है? Deadly disease, deadly animal, deadly desert, deadly approach. क्या होगा इसका right answer? A, B, C या डी?
बताइएगा जल्दी। Very good, option C is the right answer. Option C is the right answer. Deadly deserts इसका बिल्कुल राइट आंसर है। Question number C, which is not synonym. यहाँ पे कौन सा सिनोनेम नहीं है? सिनोनेम्स जो एक से शब्द होते हैं, जैसे सिक और अनवेल एक जैसा शब्द है, राइट फेयर बिल्कुल एक जैसा है, स्ट्रेंथ पावर ये भी एक जैसा है, लेकिन रिच और पुअर ये दोनों विपरीत शब्द है, एंटोनिम्स है। पुअर गरीब, रिच अमीर, तो ये दोनों का बिल्कुल विपरीत अर्थ होता है, ये एंटोनिम्स होते हैं। These are not synonyms. तो option C is the right answer. Question number 7, who is the author of Rangoli. यहाँ पे रंगोली जो पाठ है उसके ऑथर कौन है? R K Narayan, Tithi Tavora, Ruskin Bond, Jerome G Jerome. क्या होगा इसका right answer? Option B is the right answer. Tithi Tavora is the right answer of this question. Question number 7, option number B. Question number 8, who was asked to make rangoli. यहाँ पे रंगोली किसे बनाने को कहा गया था? ठीक है, Akhil the author, Mumtaz, Akhil mother. बताइए इसका क्या आंसर हो जाएगा बच्चा? यहाँ पे राइट आंसर होगा अखिल। अखिल ही रंगोली बना रहा था। Option number 9, what does is meant by plaintive number. यहाँ पे जो प्लेंटिव नंबर है उसका मतलब क्या होता है? A soft music, a loud, a sad music, a loud music, a sweet music. What is the right answer of this question? बताइएगा बच्चा क्या होगा इसका right answer. Option B is the right answer, a sad music. Sad music को यहाँ पे प्लेंटिव नंबर होता है। Question number 10, who scolded Mumtaz. Mumtaz को कौन डांटता है? Mumtaz father, Mumtaz mother, Mumtaz brother, neighbours. Right answer होगा बी। तो ये थे 10 मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन। आप सभी अपने स्कोर भी चेक कीजिए कि 10 में से आपके कितने सही हुए हैं। वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा और भारतवर्ष Classes पर नए हैं तो सब्सक्राइब भी कीजिएगा। धन्यवाद।